Hello everyone, welcome back to All India Students Community. दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार All India Students Community में। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी दिनों से आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर Books के बारे में बताओ, जीके की कौन सी Books पढ़नी है और कोई ऐसी बुक के बारे में बता दो जिसमें कम मेहनत में आपका स्कोर हो जाए। तो आज Books के बारे में बात करेंगे और अगर आप इन Books को 2 से 3 बार कवर कर लेते हैं ना अपने एग्जाम तक, तो definitely you are going to get very good marks. इतने मार्क्स आएंगे कि आप कट ऑफ तो आराम से क्लियर करेंगे। तो आज Books पर चर्चा होगी और कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ें बताऊंगा इस vecancy से रिलेटेड। आने वाले दिनों में आप लोगों के लिए आपकी अगर ज्वाइनिंग होती है तो आपकी पहली सैलरी कितनी बनेगी उससे रिलेटेड भी एक वीडियो आएगी। तो आज टेस्ट तो नहीं होगा, आज छोटी सी चर्चा है कि Books कौन सी होनी चाहिए आपके पास इस एग्जाम के लिए। उम्मीद है आप लोगों ने फॉर्म भर ही दिया होगा। किसी के मन में कोई भी डाउट है किसी भी चीज को लेकर, वो कमेंट सेक्शन में या जो आपके लिए ग्रुप बनाया गया है वहां पर क्वेश्चन डालो, आपका जवाब मिल जाएगा। लेकिन जब तक आप पूछोगे नहीं तो आपको मालूम कैसे होगा, पूछो तो सही। तो चलो बात कर लेते हैं UP police exam से रिलेटेड। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को एक बता दूं, 60,244 क्या आता है इसको मन में देख के? 60,244 कुछ लोगों के मन में आया होगा vecancy है ये तो UP police की, अरे वाह मुझे तो पता ही नहीं था ये vecancy है, है ना भाई। 60,244 vecancy तो है, लेकिन इतनी vecancy, और ऊपर से उनके बारे में सोचो वे स्टूडेंट्स जिनको आ, मौका नहीं मिला था या फिर ओवर एज हो गए थे, लेकिन जैसे ही 3 साल की छूट मिली, अब ओबीसी, एससी, एसटी के स्टूडेंट जो 30 साल तक के हैं वो सभी इस फॉर्म को भर सकते हैं। 60,244 जो स्टूडेंट 18 से 22 साल का था जनरल का, वो ही इस फॉर्म को भर सकता था, लेकिन अब 25 साल तक के जनरल स्टूडेंट भर सकते हैं, है कि नहीं? 28 साल तक जनरल की गर्ल्स भर सकती हैं। ये है 60,244 और सालों में एक बार, और इसके बाद vecancy आपको दिखेगी नहीं। कांस्टेबल की, UP police constable की, हाँ पीएससी की वैकेंसीज आएंगी, फायरमैन की वैकेंसीज आएंगी, ये वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी, लेकिन सिविल की और सारे के सारे जितने भी भर्ती होंगे ना, सारे के सारे सिविल पुलिस में जाएंगे, UP police के सिविल पुलिस, क्योंकि यूपी में भी अलग अलग, आप जब आप पुलिस में भर्ती होते तो अलग अलग डिपार्टमेंट है, जैसे पीएससी का डिपार्टमेंट अलग है, फायर सर्विस का UP police में अलग डिपार्टमेंट है, आपकी जो इसी पेपर के जरिए भर्ती होता था। लेकिन इस बार इन्होंने सिर्फ सिविल पुलिस की, नागरिक पुलिस की 60,244 पद निकाले। अगर इस बार तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ ना मेरे भाई, तो भूल जाना, आगे कभी मौका मिलेगा। जिससे ये एग्जाम क्रैक नहीं हुआ उससे कुछ नहीं होने वाला जिंदगी में। हाँ, मेहनत करने लगे बाद में, क्योंकि जो बिल्कुल क्रूशियल एज है जिनकी, उन्हें तो मेहनत करनी पड़ेगी। किसके लिए? मुझे दिखाने के लिए या घर वालों को दिखाने के लिए? नहीं भाई, अगर ये भ्रम है ना कि मैं लोगों को दिखाऊंगा, मैं आस पड़ोसियों को दिखाऊंगा, तो कुछ नहीं होने वाला। इस भ्रम को निकाल दो, समझो इस बात को। आप किसी और के लिए नहीं, अपने लिए पढ़ अपने लिए रहे हैं। नौकरी आपको मिलेगी तो आपकी लाइफ में चेंजेस आएंगे, किसी और की लाइफ में चेंजेस नहीं आएंगे। आप, आप है वो जिसकी लाइफ बदलने वाली है। कम से कम आप लोगों का जो तीन, अगर मैं बात करूं 300 मार्क्स का आप लोगों का ये पेपर है, इन 300 में से आप लोगों को कितना स्कोर करना चाहिए? अगर पीछे से कोई आवाज आ रही हो तो उसके लिए माफी चाहूंगा। 300 में से टारगेट क्या होना चाहिए? जनरल कैटेगरी के लिए मैंने पहले ही बताया था कि आपका टारगेट होना चाहिए 195 प्लस, अगर सिलेक्शन चाहिए इतना काफी होगा, लेकिन 195 तो करो यार। ओबीसी के लिए 190, तो ये टारगेट आपके मन में होना चाहिए। तो 60,244 को वैकेंसी नहीं, अपॉर्चुनिटी की तरह देखना है। बहुत सारे लोग इसको वैकेंसी देख रहे हैं, इसको देखो एक अपॉर्चुनिटी की तरह जो आप लोगों को मिल गई है। इतनी आसानी से लोगों को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती, किस्मत है आप लोगों को, इतनी बड़ी वैकेंसी मिली है। और किस्मत उसकी है जिसको पहले मौका नहीं मिल रहा था, 3 साल का रिलैक्सेशन मिलने के बाद मौका मिल गया। अगर उससे अब भी नौकरी नहीं ली गई ना, तो मैं उससे बेकार और वाहियात इंसान किसी को समझता नहीं। हो सकता है मेरी बातें बुरी लग रही हो तो चैनल को बिल्कुल आगे वीडियो को लाइक मत करना, चैनल को वो बोलते हैं ना सब्सक्राइब कर रखा हो तो अनसब्सक्राइब कर देना और ब्लॉक कर देना, मेरे को घंटा फर्क नहीं पड़ता है। बट समझो कि आप किसके लिए कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, किसकी लाइफ बदलेगी। जब तक आप खुद की कमियों को नहीं ढूंढेंगे, खुद की कमियों पर काम नहीं करेंगे, मेहनत नहीं करेंगे, भाई अगर आप लोगों का पेपर 18 फेब को होना तय हुआ है, 18 फरवरी को आपका पेपर होगा, तो आपको कम से कम अब डेली 10 घंटे तो मेहनत करनी होगी। हर रोज मैं आप लोगों को टारगेट्स देता हूँ ग्रुप पर, आप लोगों के लिए बनाया। पहले मैं पेड कराता था ये, दिल्ली पुलिस वालों से पूछो, ढाई दो सौ दो सौ रुपये दिए, आखिरी दिनों में उन्होंने ढाई सौ रुपये दिए उस ग्रुप में ऐड होने के लिए। आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने ऐड किए हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट सबको, कि आ जाओ, नीचे लिंक दे रखा है, ज्वाइन कर लो। आपको डेली टारगेट्स दे रहा हूँ, उन टारगेट्स को अगर आप सिर्फ दिन में कंप्लीट भी कर लो ना, आपका हो जाएगा, 100% हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। आपको 2 सब्जेक्ट पे फोकस करना है, इत-, कोई इतना अच्छे तरीके से नहीं बता पाएगा, सिर्फ 2 सब्जेक्ट जिसमें आप लोगों को, अगर आप लोगों के 90 क्वेश्चन आ रहे हैं वहां से, तो आप 80 प्लस तो कम से कम वहां से स्कोर कर लो, तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोका। वे 2 सब्जेक्ट कौन कौन से हैं? एक आपका सब्जेक्ट है हिंदी, ठीक है, जो जिसमें लगभग 38 क्वेश्चन आते हैं, और दूसरा है रीजनिंग। बहुत ही आसान है, हर कोई नंबर बना लेता है इन सब्जेक्ट में, ठीक है। इसमें 53-54 के आसपास क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे।
ठीक है, आठ तीन ग्यारह, पाँच तीन आठ एक नौ, नब्बे प्लस क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन में से, इन दो सब्जेक्ट से। भाई इन दोनों सब्जेक्ट को अगर आप अच्छा कर लो ना, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, रियल में हो जाएगा। अब बहुत दिनों से, दो तीन दिनों से मैं देख रहा था, एक सवाल था कि सर Books कौन सी पढ़े जीके के लिए स्पेशली, तो आज मैं उन Books के बारे में बता देता हूँ आप लोगों को। ये बुक ले लो, अगर आप कहीं बाजार मार्केट के आसपास है वहां से ना मिले तो ऑनलाइन ऑर्डर कर देना, लेकिन ये Books ले लेना, ठीक है। दूसरा, अगर इनके ये बुक ना हो और आपके पास लूसेंट हो तो लूसेंट को एक बार और पढ़ लो, काफ़ी है लूसेंट। आ, मेरी अब तक की सबसे फेवरेट बुक जितनी भी जीके में वो लूसेंट ही है। इसको सब्जेक्टिव कर लो और उसके अलावा जो है अगर आप वो लगा लो, ठीक है, सब्जेक्टिव के अलावा अगर आप मॉक्स लगा लेते हैं या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लगा लेते हैं तो काफ़ी हो जाता है इतना। लेकिन फिर भी आजकल थोड़ी चीज़ें बदल रही हैं, एग्जाम के हिसाब से कुछ चीज़ें अच्छी भी आ रही हैं। तो कुछ Best Books आपको बता देता हूँ जो मैंने देखी हैं और आजकल काफ़ी अच्छा कंटेंट दिया हुआ है। प्रमोशन नहीं कर रहा है, मेरा कुछ नहीं जाएगा, मैं बोल रहा हूँ आप जो, जो मन करे वो खरीदिएगा, मेरा कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने ग्रुप पर पूछा इसलिए बता रहा हूँ, और क्योंकि ये मुझे Best Books लगी इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। कभी सोच रहे हो कि किसी का प्रमोशन, आप देखिएगा कहीं पर भी कोई लिंक नहीं होगा कि यहाँ से खरीदो वहां से खरीदो, नहीं भाई, प्रमोशनल वीडियो समझ के मत करना कि किसी का, इसलिए क्योंकि आपका भला ही हो। एक ये है, ये बुक देखी थी मैंने क्योंकि मेरे दोस्त पढ़ रहे थे अभी, बाकी अभी डिपार्टमेंट में और तैयारी कर रहे हैं, उसने काफी अच्छा स्कोर भी किया है। तो ये जीएस पॉइंटर की बुक आती है और जीएस फोर पॉइंटर आप हिंदी में ले सकते हैं, जैसे ये पॉइंटर सामान्य मतलब ज्योग्राफी की अलग आती है, साइंस की अलग आती है, भारतीय राज्य व्यवस्था की अलग, इकोनॉमिक्स की अलग, हिस्ट्री की अलग। ये चार पांच बुक ले आओ आप, पॉइंटर के नाम से आएगी, G S four pointer, G S three pointer, G S two pointer, G S one pointer, इन Books को ले लो। इसमें आप देखेंगे इसमें जो क्वेश्चंस दिए ना वो लाइन वाइज दिए हैं, एक लाइन आंसर, एक लाइन आंसर, एक लाइन आंसर। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो पेपर में आते हैं, मैंने देखा है, काफी अच्छा कुछ कवर किया हुआ है इस बुक में। लूसेंट के बाद किसी बुक ने मुझे प्रभावित किया है तो वो ये Books हैं। अगर आप इनको ढंग से कवर कर लेते, और बहुत पतली पतली है, ऐसा नहीं कि लूसेंट काफी मोटी है, जितना पूरा लूसेंट मिला के होगा इतने ये चारों पांचों मिला के नहीं है। लेकिन इन्होंने आज समय की मांग होती है ना, तो उसको समझ लेता है, इन्होंने समय की मांग को समझा। Books काफी अच्छी है, अगर या तो आप लूसेंट पढ़ लो या ये चार Books ले आओ, इनके अलावा आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है जीके में। Are you all right? जिनका सवाल था कि सर जीके की Books के बारे में बताओ, तो ये है भाई, ये Books हैं। जीएस पॉइंटर दृष्टि वाला, घटना चक्र वालों की ये बुक है, सॉरी घटना दृष्टि वालों की बोला था, घटना चक्र वालों की बुक है, पॉइंटर के नाम से आती है, अलग अलग सब्जेक्ट के आते हैं। इन ये Books आप ले आओ, इनको पढ़ना स्टार्ट करो डेली दो दो तीन तीन घंटा, आपकी चीजें क्लियर हो जाएंगी। दूसरा, काफी लोगों के मन में हिंदी के लेकर सवाल होता है। हिंदी के मैंने आप लोगों के लिए नोट्स बनाए हुए हैं, पता होगा आप काफी लोगों ने खरीद भी लिए हैं। आप लेना चाहते हो तो ले सकते हैं, मेरा नंबर है seven eight two seven zero three four three double four.
इस नंबर पर फोन पे, पेटीएम या गूगल पे करके 99 रुपीज में आप हिंदी के वो नोट्स ले सकते हैं। आपके पेपर में अगर 38 क्वेश्चंस आएंगे तो 35 क्वेश्चन आप बड़े आराम से अगर पढ़ते हैं, ठीक है, वो बोलते हैं ना कि आखिरी में एक स्टार लगा के कुछ चीजें हैं, अगर आप इन नोट्स को कंप्लीटली पढ़ते हैं तो 38 में से 35 क्वेश्चन आप कर लेंगे, ठीक है। कितने पेज में? 99 ही पेज है इन नोट्स के। और अगर आप ढंग से पढ़ने लगो, जिसने थोड़ा बहुत भी हिंदी पढ़ रहा है तो उनको पढ़ने में सिर्फ 4 से 5 घंटे लगेंगे और आपका हिंदी पूरा हो जाएगा। और हिंदी जो स्टूडेंट्स मेरे साथ जुड़े हुए हैं पिछले 9-10 दिनों से, उनका हिंदी वैसे भी 2-4 दिनों में कंप्लीट होने वाला है, पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया। अगर अभी तक आपने पढ़ना नहीं शुरू किया ना, तो ये देखो 10 दिन पहले जो मैंने ये चीजें स्टार्ट की थी उन स्टूडेंट्स का अब तक क्या हो गया, पूरा हिंदी एक सब्जेक्ट कंप्लीट होने वाला है। अब आपको उनको बीट करना है, समझ रहे हो ना। तो आप उन नोट्स के जरिए पढ़ सकते हैं 99 रुपीज में। इस नंबर पर फोन पे, पेटीएम या गूगल पे जो भी आप करेंगे आपको नोट्स भेज दिए जाएंगे, व्हाट्सएप पर भी या टेलीग्राम जो भी आप यूज करते हैं। प्रिंट आउट आप उनका निकलवा सकते हैं। अच्छा, जिन स्टूडेंट्स ने ये नोट्स लिए हैं और प्रिंट आउट निकलवाया है, ऐसा है क्या कोई स्टूडेंट? अगर है तो एक छोटी सी वीडियो बनाकर भेजना है यार इन नोट्स की, ठीक है। मैं यूट्यूब पर डालूंगा उस भाई की भी वीडियो, ठीक है, ताकि कुछ और लोगों को मदद हो जाए तो अच्छी बात है। अ, तो इस तरीके के नोट्स हैं, या फिर अगर आप नोट्स नहीं लेना चाहते तो बुक भी है, आदित्य पब्लिकेशन की हिंदी की एक बुक आती है, काफी अच्छी बुक है यार आदित्य पब्लिकेशन की, लेकिन उसमें डीपली थोड़ा ज्यादा दिया हुआ है आपके पेपर के हिसाब से, वो थोड़ा, इसलिए थोड़ा उस बुक से ये बचना होता है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, इस चीज का ध्यान रखना होगा syllabus के अकॉर्डिंग। मेरे नोट्स का क्या फायदा कि आपको कुछ नहीं देखना, बस पढ़ना है, आपको कोई टेंशन नहीं कि मैं syllabus से ज्यादा तो नहीं पढ़ रहा, syllabus से कम तो नहीं पढ़ रहा। ये फर्क है आदित्य पब्लिकेशन बुक में और मेरे में, लेकिन बुक आदित्य पब्लिकेशन बेस्ट है। अगर आप उसको पढ़ लेते हैं तो फिर आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस मॉक टेस्ट लगाते रहो। हिंदी के लिए तो मैंने आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियोस भी प्रोवाइड किए हैं, उनको देख लो। बाकी आने वाले दिनों में आपको क्या मिलेगा, और ये चीज करते रहो यार डेली, बताना ना पड़े कि ये डेली पढ़ने हैं आपको जब तक आपका एग्जाम नहीं होता। दस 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 तद्भव तत्सम, 10 विलोम शब्द, 10 पर्यायवाची, 10 अनेकार्थी, 10, ये डेली पढ़ते रहना, ठीक है। ये ऐसा नहीं जो भी बुक है आपके पास वहां से पढ़ते रहो। एक चीज का, हाँ मैं एक चीज पे बात कर रहा था, एक चीज का प्लीज सभी ध्यान रखें कि 10 घंटे तो डेली कम से कम आप पढ़ ही रहे हो, और मॉक टेस्ट आप लगाने लगे धीरे धीरे, ये होना चाहिए। दूसरा रिवीजन आपका मस्ट होना चाहिए। अब मैं रिवीजन कराने वाला हूँ, जैसे हिंदी कंप्लीट हो जाएगी फिर उसका 2-3 दिन तक लगातार रिवीजन करेंगे, ठीक है। और बहुत ज्यादा नहीं भटकना है, खुद पर विश्वास रखना है। सिर्फ घर पे बैठ के तैयारी कर सकते हो, कोचिंग वगैरह के भरोसे में रहोगे, वहाँ पे क्लासेस देखने के भरोसे तो नहीं होगा। सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे, सेल्फ स्टडी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इस चीज़ को समझियो और मेहनत करियो भाई, ठीक है। बाकी खुद पर सबसे बड़ी चीज़ होती है विश्वास, जिसको अपने आप पर विश्वास है वो कुछ भी कर सकता है। विश्वास होना भी खुद पर बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे। अगर खुद पर विश्वास नहीं है तो भी प्रॉब्लम हो जाती है, है ना। तो इन चीज़ों पे मैं बात कर रहा था। जीके की बुक हो गई, हिंदी के बारे में बता दिया, रीजनिंग के बारे में बता दिया, ये दो सब्जेक्ट पे Books के बारे में बता दिया। आने वाले दिनों में क्या वीडियोस देखने को मिलेगी, एक वीडियोस काफ़ी स्टूडेंट्स मुझसे पूछे थे सर सैलरी से रिलेटेड कितनी सैलरी होगी ज्वाइनिंग के बाद, टी ए डी ए कितना है, बेसिक कितना है, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दी जाए। तो ये कल या परसों तक मैं ये वीडियो डाल दूंगा। आज तो मैंने एक, अ, मॉक टेस्ट और एक मॉक टेस्ट की वीडियो मैं लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए, जिसमें जैसे मैं हिंदी के मॉक टेस्ट की वीडियो लाता था, अब जीके के मॉक टेस्ट की भी बीच-बीच में वीडियो लाता रहूँगा। तो ये कैसा लगेगा इसके बारे में भी आप मुझे बता देना, है ना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Wish you all the very best. और जो कल तक, कल के लिए जो टारगेट्स आप लोगों को, वो मैं ग्रुप पर दे दूंगा। ग्रुप जिन लोगों ने स्टूडेंट ने ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। वहां पर आपको कल के लिए टारगेट्स मिल जाएंगे कि, कि कल आपको क्या-क्या पढ़ना है, यानी कि, अ, 30 दिसंबर को आपको क्या-क्या चीजें पढ़नी है। जो लोग, अ, कल से जुड़ेंगे वो जो कल के ही टारगेट से पढ़ना स्टार्ट करें, घबराने की जरूरत नहीं है, आपकी अभी भी चीजें कंप्लीट हो जाएंगी। चलो मिलते हैं कल, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all. ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, बस मेहनत करिए।